देश के अंतरमन को स्वर और शब्द देने वाले देश के भविश्य को दिशा देने वाले हम सभी के प्रेणा स्रोत स्रत्य अटल जी अब नहीं रहे अटल जी के रूप में भारत वर्ष ने आज अपना अनमोल अटल रत्न खो दिया है अटल जी का विरात व्यक्तित्व और उनके जाने का दुख दोनों ही शब्दों के दायरे से परे हैं वो एक जन्नायक प्रखरवक्ता ओजश्वी कवी पत्रकार प्रभाव साली आंतरराष्टिय व्यक्तित्व के धनी और सबसे बढ़कर माभारती के सच्चे सपूत थे। उनके नीधन से एक यूग का अंत हो गया है उनका नीधन संपुर्ण राष्ट के लिए अप उनने अक्षती है। मेरे लिए तो अटल जी का जाना पिता तुल्य सवरक्षक का साया सिर से उठने जैसा है। उन्होंने मुझे संगठन और शाषन दोनों का महत्व समझाया। दोनों में काम करने की शक्ती और सहारा दिया। वे जब भी मिलते थे पिता की तरह खुश होकर आत्मेता के साथ गले लगाते थे। मेरे लिए उनका जाना एक ऐसी कमी है जो कभी भर नहीं पाएगी। अटल जी ने अपने कुशल नेत्रुत्व और अभीरत संगर्ष के दबारा जनसंग से लेकर के भाजपा तक इन संगठनों को मजबूति के साथ खड़ा किया। उन्होंने भाजपा के विचारों और नीतियों को देश में जन जन तक पहुंचाने का कार्य किया। उनी के द्रड निश्चे और कठीन परिश्थम का परणाम है कि आज भाजपा की यात्रा यहां तक पहुंची है। अटल जी भले ही हमें छोड़कर चीज नेद्रा में लीन हो गए हो। लेन के उनकी वानी, उनका जीवन, उनकी साथगी, उनके विचार, उनका दर्शन। हम समस्त भारत वाश्यों के लिए हमेशा प्रेना देता रहेगा। उनका ओजस्वी, तेजस्वी और यशस्वी व्यक्तित्व, सदा हम देश वाश्यों का मारदर्शन करता रहेगा। अपार शोक की इस घड़ी में, मेरी समवेदना, उनके परिवार और समस्त देश वाश्यों के साथ है। इस दुख की घड़ी में, मैटल जी के चरणों में, आधर पूर्वक अपने सद्धांज ले अर्पित करता हूँ। अपार शोक की अपने साथ है।